Hello friends, welcome to Priya's lovely kitchen. आज हम बनाएंगे घर पे ही व्हेज मोमोज। मोमोज खाने के लिए बहुत ही टेस्टी लगते हैं। चलो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, I hope आपको पसंद आएगी। तो चलिए देखते हैं मोमोज बनाने के लिए हमें किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। मोमोज बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। इधर मैंने 2 कप Maida लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच इतना नमक। टेस्ट के हिसाब से आप नमक कम ज़्यादा कर सकते हो। 1 चम्मच इतना तेल और इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आटा गूंदेंगे। ध्यान रखें एक ही बार ज़्यादा पानी मत डालिए, नहीं तो ये जो आटा है ज़्यादा सॉफ्ट और पतला हो जाएगा। हमेशा आटा लगाते समय थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आटा को मिक्स करते जाइए और गूंदते जाइए। तो आप देख सकते हो मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इस आटा को एक खट्टा किया है। आटा को अच्छी तरह से मसल लेंगे। तो इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आटा लगाया है। आटा को अच्छी तरह से मसल मसल के चिकना करेंगे। ध्यान रखें आटा हमें ज़्यादा सख्त भी नहीं बनाना है और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं, सेमी सॉफ्ट आटा बनाना है। जब आप सेमी सॉफ्ट आटा बनाएंगे तो आपके मोमोज एकदम बढ़िया से बन जाते हैं। आटा को 10 से 12 मिनट हम रेस्ट करेंगे, तब तक स्टफिंग बनाएंगे। स्टफिंग बनाने के लिए इधर मैंने 1.5 कप पत्ता गोभी को एकदम फाइनली कट करके लिया है। थोड़ी कटी हुई लाल शिमला मिर्च, कटी हुई हरी शिमला मिर्च, एक गाजर को इसी तरह से एकदम बारीक कट किया है। आप चाहे तो ग्रेटर की मदद से ग्रेट भी कर सकते हो। और हरा प्याज, और हरा प्याज का जो वाइट वाला हिस्सा है इसे भी मैंने एकदम finely चॉप करके लिया है। अगर आपके पास ये जो हरा प्याज नहीं है, स्प्रिंग अनियंस नहीं है, तो आप नॉर्मल प्याज जो है उसे भी कट करके यूज़ कर सकते हो। 1 चम्मच कटा हुआ अदरक, 1 चम्मच कटा हुआ लहसुन, 2 कटी हुई हरी मिर्च, टेस्ट के लिए नमक, 1 चम्मच तेल, 1 चम्मच soy sauce और 1 चम्मच vinegar. बस हमें इतनी ही चीज़ों की ज़रूरत है। गैस के ऊपर मैंने पैन रखा है, इसमें डालेंगे 1 चम्मच इतना तेल। तेल को हल्का गर्म होने दीजिए। जैसे ही तेल हल्का गर्म हो जाएगा इसमें डालेंगे कटा हुआ लहसुन अदरक और लहसुन अदरक को लो टू मीडियम फ्लेम पे कुछ सेकंड्स तक भूनना है। इसे ज़्यादा ब्राउन मत कीजिए। कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और कटा हुआ प्याज, जो प्याज का वाइट वाला हिस्सा है उसे मैंने डाल दिया है और इसे भी 1 मिनट तक हमें भूनना है। हरी मिर्च और इन सारी चीज़ों का जस्ट कच्चा स्मेल जो है थोड़ा कम होना चाहिए। ये सारी चीज़ें पक के तैयार है। इसमें डालेंगे कटी हुई सब्जी, गाजर, दोनों शिमला मिर्च और पत्ता गोभी और इन सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें पकाना है।
आप इसमें आपकी पसंद की सब्ज़ी भी डाल सकते हो, जैसे कि आप इसमें बारीक कटे हुए बीन्स, बारीक कट करके मशरूम्स भी डाल सकते हो। ध्यान रखें इसे मत पकाइए, हल्का सा एक क्रंची भी होना चाहिए क्योंकि स्टीम करते समय ये फिर से पक जाएगा। टेस्ट के लिए नमक डालेंगे, vinegar, soy sauce और इन सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट पकाएंगे। हरा प्याज डालेंगे और मिक्स करेंगे और ये हमारा स्टफिंग बनके तैयार है। इसे एक बाउल में निकालेंगे और पूरी तरह से ठंडा होने देते हैं। उसके बाद हम मोमो बनाना स्टार्ट करेंगे। तो आटा अच्छी तरह से रेस्ट हो गया है, आटा बनके तैयार है। इसमें से हम छोटी-छोटी लोइयाँ बनाएंगे। आप डायरेक्ट छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ के भी बना सकते हो, नहीं तो मेरी तरह से एक बड़ी लोइयाँ बना लीजिए। इसी तरह से रोल कीजिए और चाकू की मदद से कट कीजिए तो लोइयाँ एकदम फटाफट बन जाती है। बस अभी हथेली पे लेके इसे गोल घुमा लीजिए, गोल बना लीजिए। एक एक लोइया लेके इसे बेलना है। एक लोइया को ऊपर मैंने थोड़ा Maida लगाया है और इसे बेलन की मदद से बेलना है। ध्यान रखें बेलते समय सेंटर वाला जो हिस्सा है उसे बड़ा रख दीजिए और किनारों को पतला रखिए। तो इसी तरह से इस पूरी को मैंने बेल लिया है। अब मैं इसे कटर की मदद से कट करूंगी। आप चाहे तो डिब्बे का ढक्कन है उससे भी कट कर सकते हो। तो इसे मैंने इसी तरह से कट किया है। ये जो किनारे है थोड़ी बड़ी दिख रही है, इसे मैं बेलन की मदद से और बेलूंगी। और सेंटर पे रखेंगे दो चम्मच जितना स्टफिंग, जितना स्टफिंग आप चाहते हो उतना डाल सकते हो। और किनारे इसी तरह से पकड़ के फोल्ड कीजिए। जैसे हम मोदक बनाते हैं ना, सेम उसी तरह से ही इसे बनाना है। और ये जो तरीका है एकदम इजी तरीका है और जल्दी से झटपट बन जाता है। और ऊपर से इसी तरह से इकट्ठा करके दबा लीजिए। ये मोमो बनके तैयार है। मैं आपको दूसरा तरीका बता रही हूँ। पूरी को बेल के लिया है, बीच में स्टफिंग रखेंगे और बीच में इसी तरह से सेंटर पे पकड़ के इसी तरह से चिपकाएंगे। तो एक ट्रायंगल शेप में मोमो बनके तैयार है। ये भी तरीका बिल्कुल इजी है और जल्दी से झटपट बन जाता है। पूरी को मैंने बेल के तैयार किया है, बीच में स्टफिंग रखेंगे और ये सारे मोमो मैं इसी तरह से ही बनाऊंगी क्योंकि यही तरीका मुझे एकदम आसान लगता है और दिखने के लिए भी अच्छा दिखता है। तो चलिए इन सारे मोमो को तैयार करेंगे।
मोमो स्टीम करेंगे। इधर मैंने स्टीमर की प्लेट ली है, इसे तेल से ग्रीस करेंगे। गैस के ऊपर कढ़ाई में मैंने पानी भी गर्म करने के लिए रखा है और ये मोमो को स्टीमर प्लेट के ऊपर रखेंगे। ध्यान रखें, मोमो रखते समय बीच में थोड़ा डिस्टेंस रखिए, नहीं तो मोमो स्टीम करते समय आपस में चिपक जाएँगे या स्टीम करते समय फूल भी जाते हैं। पानी को अच्छी तरह से उबाल आया है। प्लेट को रखेंगे और ऊपर से ढक्कन रख के इन मोमोज को लो टू मीडियम फ्लेम पे 12 से 15 मिनट स्टीम होने देते हैं। मोमोज को मैंने टोटली 15 मिनट्स यानी कि 15 मिनट स्टीम किया है। मोमो अच्छी तरह से स्टीम होके तैयार है। मोमो तैयार है या नहीं ये कैसे चेक करना है वो भी मैं आपको बता रही हूँ। एक स्पून लीजिए, स्पून की मदद से मोमो को थोड़ा हिला लीजिए, मोमो को निकाल लीजिए। मोमो आसानी से निकल रहा है, इसका मतलब मोमो अच्छी तरह से स्टीम होके तैयार है। आप देख सकते हो। तो ये मोमो बनके तैयार है। मोमोज को एक सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे और इन मोमोज को आप मोमो चटनी के साथ खा सकते हो। मोमो चटनी की रेसिपी मैंने ऑलरेडी चैनल पे अपलोड की है और इधर भी लिंक दी है, आप उधर भी क्लिक करके मोमो चटनी की रेसिपी ज़रूर देख लीजिए। तो एक मोमो मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। एकदम सॉफ्ट, अंदर से भरपूर वेजिटेबल्स से भरा हुआ मोमो बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स, ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। I hope आपको पसंद आएगी। अगर मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ये वीडियो आपके फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिए। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फिर हम मिलते हैं ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, have a nice day.